नमो नमः, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। इस चैनल के अंतर्गत मैं एनसीईआरटी पर आधारित संपूर्ण हिंदी की पाठ्य पुस्तकों तथा हिंदी के व्याकरण और संस्कृत की पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त संस्कृत व्याकरण का अध्ययन कराती हूँ। इसलिए इन विषयों में जो भी रुचि रखते हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले समय में मेरी जितनी भी वीडियोज़ आती हैं वो आपको समय पर मिल सकें। मेरा आज का विषय है कक्षा नौ की संस्कृत की पाठ्य पुस्तक शेमुषी भाग एक का पाठ चार, कल्पतरु अर्थात कल्प का वृक्ष। पौराणिक मान्यता के अनुसार कल्प वृक्ष एक ऐसा वृक्ष है जो याचकों की इच्छा की पूर्ति करता है। प्रस्तुत पाठ आधुनिक संस्कृत साहित्य के प्रसिद्ध कथा ग्रंथ बेताल पंचविंशति से संकलित है। इसे हिंदी भाषा में बेताल पच्चीसी के नाम से जाना जाता है। यह ग्रंथ 25 कथाओं का संग्रह है, इसलिए इसे बेताल पंचविंशति नाम से जाना जाता है। और इस कथा में बेताल राजा विक्रम को एक एक करके 25 कथाएं सुनाता है। तो उसी तरह की एक कथा आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक मैं फिर से बता देती हूँ, यह है कल्पतरु। अस्ति हिमवान नाम सर्वरत्न भूमिर्नगेंद्रः। नगेंद्र कहा जाता है, नग होता है पर्वत या पहाड़ और इंद्र कहते हैं उसका राजा, तो पर्वतों के राजा को कहा जाता है नगेंद्र। और हिमवान यहाँ पर कहा गया है हिमालय को, तो सभी रत्नों की भूमि पर्वतों का राजा हिमालय है। तस्य सानोहो उपरी, सानो रुपरी का संधि विच्छेद होगा, सानोहो जमा उपरी, सानो कहा जाता है चोटी के ऊपरी मतलब ऊपर, विभाति अर्थात सुशोभित होता है। कंचनपुरम नाम नगरम, कंचनपुर नाम का नगर अर्थात उसकी चोटी पर, हिमालय की चोटी पर कंचनपुर नाम का नगर सुशोभित है। तत्र जीमूत केतु इति श्रीमान विद्याधरपति ही वसति स्म। वहाँ जीमूत केतु इति, जीमूत केतु इस नाम का श्रीमान विद्याधरपति रहता था। तस्य गृहोद्याने कुलक्रमागतः कल्पतरुः स्थितः। उसके घर के उद्यान कहा जाता है बाग को, उसके घर में जो बाग था उसमें कुल क्रमागतः मतलब वंश के क्रम से प्राप्त एक कल्पतरुः स्थितः, कल्प का वृक्ष था, मतलब कि वंश परंपरा से प्राप्त एक कल्प वृक्ष वहां पर लगा हुआ था। स राजा जीमूत केतुः तम कल्पतरुम आराध्य तत्प्रसादात् च बोधिसत्वांश संभवं जीमूत वाहनम नाम पुत्रं प्राप्नोत्।
उस राजा ने जीमूत केतु तम कल्पतरुम, उस जीमूत केतु नाम के राजा ने उस कल्प वृक्ष की आराधना करके अर्थात पूजा करके तत्प्रसादात, प्रसाद कहा जाता है कृपा को, उसकी कृपा से बोधिसत्वांश संभवम, बोधिसत्व के अंश से संभव मतलब उत्पन्न, बोधिसत्व के अंश से उत्पन्न जीमूत वाहन नाम के पुत्र को प्राप्त मतलब प्राप्त किया। अर्थात राजा जीमूत केतु ने उस कल्प वृक्ष की पूजा करके उसकी कृपा से बोधिसत्व के अंश से उत्पन्न जीमूत वाहन नामक पुत्र को प्राप्त किया। स महान दानवीरः सर्वभूतानुकंपी च अभवत्। वह पुत्र, अब उस पुत्र के बारे में बताया गया है कि वह पुत्र कैसा था। स महान दानवीर, वह बहुत ज़्यादा दानवीर था अर्थात दानी था, और सर्वभूतानुकंपी सभी प्राणु प्राणियों पर अनुकंपा अर्थात कृपा करने वाला या दया करने वाला हुआ। तस्य गुणैः प्रसन्नः स्वसचिवैश्च प्रेरितः राजा कालेन संप्राप्त यौवनं तम यौवराज्ये अभिषिक्तवान्। उसके गुणों से प्रसन्न होने पर स्वसचिवैश्च अपने मंत्रियों से प्रेरित मतलब कहे जाने पर या प्रेरणा पाकर राजा ने कालेन कुछ समय के पश्चात जब संप्राप्त यौवनम तम, जब वह युवा हो गया या जब वो जवान हो गया, यौवराज्ये अभिषिक्तवान, उसका युवराज के पद पर अभिषेक कर दिया। अब इसी को दोबारा बता रही हूँ कि उसके गुणों से प्रसन्न होकर अपने मंत्रियों के कहने पर राजा ने उसके युवा अवस्था के प्राप्त हो जाने पर उसका अभिषेक किया युवराज के पद पर। यौवराज्ये स्थितः स जीमूतवाहनः कदाचित् हितैषिभिः पितृमन्त्रिभिः उक्तः। युवराज यो अयं सर्वकामदः कल्पतरुः तव उद्याने तिष्ठति स तव सदा पूज्यः। अब यौवराज्ये स्थितः, यौवराज्य अर्थात युवराज के पद पर स्थित हो जाने पर स जीमूतवाहनः, उस जीमूतवाहन के कदाचित हितैषी भी हितैषी भी होते हैं जो हित चाहने वाले होते हैं, और पितृमंत्री भी, और पितृ मतलब पिता और मंत्री भी अर्थात मंत्रियों के द्वारा उक्तः मतलब कहा गया। जब वह युवराज के पद पर स्थित हो गया तो उस जीमूतवाहन से उसके हितैषी पिता एवं मंत्रियों ने कहा, युवराज कि हे युवराज, यह जो सर्वकामदह मतलब सभी प्रकार की अभिलाषाओं की पूर्ति करने वाला कल्प का वृक्ष तुम्हारे उद्यान होता है, बाग में है, स तव सदा पूज्यः, वह तुम्हारे लिए सदैव पूज्य है। अस्मिन् अनुकूले स्थिते शक्रो अपि न अस्मान् बाधितुं शक्नुयात् इति। इसके अनुकूल रहने पर अर्थात जब तक इस कल्प वृक्ष की हम पर कृपा रहेगी तब तक शक्र कहा जाता है इंद्र को, इंद्र भी हम लोगों को कोई बाधा नहीं पहुंचा सकता। आकर्ण्य एतत् जीमूतवाहनः अन्तरचिन्तयत् अहो बत, ईदृशम् अमरपादपं प्राप्य अपि पूर्वैः पुरुषैः अस्माकं तादृशं फलं किमपि न आसादितं, किन्तु केवलं कैश्चिदेव कृपणैः कश्चिदपि अर्थो अर्थितः। अब आकर्ण्य एतत् यह बात सुनकर जीमूतवाहन अंतरचिंतयत अपने मन में सोचने लगा, अहो बत, अरे ईदृशम अमर पादपम, पादप कहा जाता है वृक्ष को, कि इस प्रकार के अमर वृक्ष को प्राप्त करके भी पूर्वैः पुरुषैः अस्माकम हमारे पूर्वजों ने तादृशम फलम किमपि उस प्रकार का फल कोई भी न आसादितम प्राप्त नहीं किया, किंतु केवलम कैश्चिदैव कृपणैः, किंतु कुछ ही कृपण होता है कंजूस लोगों के द्वारा, कश्चिद अपि अर्थो अर्थितः थोड़ा सा धन ही इससे मांगा गया। अर्थात इस बात को सुनकर जीमूतवाहन मन में सोचने लगा कि अरे इस प्रकार का अमर वृक्ष प्राप्त करके भी हमारे पूर्वजों ने वैसा फल प्राप्त नहीं किया, किंतु कुछ कंजूस लोगों के द्वारा केवल धन की ही इच्छा रखी गई थी। तद अहम अस्मात् मनोरथम अभीष्टम साधयामि इति, इसलिए मैं इससे अभीष्ट होता है मनचाहा मनोरथ सिद्ध करूंगा, अर्थात मैं अपना मनचाहा वर इससे मांगूंगा। एवं आलोच्य स पितु अंतिकम आलो आगच्छत, इस प्रकार आलोच्य अर्थात सोचकर वह अपने पिता के पास गया। आगत्य च सुखम आसीनम पितरम एकांते न्यवेदयत तात, और वहां पर आकर सुख से बैठे हुए अपने पिता से एकांत में बोला, तात कि हे पिताश्री, त्वं तु जानासि एव, तुम आप तो जानते ही हो, यत् अस्मिन् संसार सागरे आशरीरमिदं सर्वं धनं वीचिवत् चंचलम, कि इस संसार में यह शरीर और सारा धन लहरों के समान चंचल है। एकः परोपकार एव अस्मिन् संसारे अनश्वरः, केवल एक परोपकार ही इस संसार में अनश्वर है। यो युगांत पर्यंतम यशः प्रसूते, जो युगों के अंत तक मनुष्य का यश फैलाता है। तस तद अस्माभिः ईदृशः कल्पतरुः किमर्थं रक्ष्यते? तो फिर हम लोगों ने इस प्रकार के कल्पतरु की किस लिए रक्षा की? यैश्च पूर्वैरयं मम मम इति आग्रहेण रक्षितः, जिनके द्वारा पूर्वे पूर्वे मतलब पूर्व समय में इसकी मेरा मेरा ऐसा कहते हुए रक्षा की गई, वे इदानीम कुत्र गता, वे अब कहाँ गए? तेषां कस्य अयम, उनमें से यह किसका है? अस्य वा केते, या फिर इसके वो क्या हैं? तस्मात् अर्थात इसके वो क्या लगते हैं या उन लोगों का ये क्या लगता था? तस्मात् परोपकारी एक फल सिद्धये त्वद आज्ञया इमं कल्पपादपम आराधयामि। इसलिए कल्पतरु की जो मैं अब आपकी आज्ञा से परोपकार की फल की सिद्धि के लिए मैं आराधना करता हूँ। अथ पित्रा तथा इति अभ्यनुज्ञातः स जीमूतवाहनः कल्पतरुम् उपगम्य उवाच, देव। अब पिता से ऐसी आज्ञा लेकर वह जीमूत वाहन कल्प वृक्ष के पास जाकर बोला, देव, हे देव, त्वया अस्मत् पूर्वेषाम् अभीष्टाः कामाः पूरिताः, तन्ममेकं कामं पूरय। अब वो उनसे जाकर के बोला कि हे देव, आपने अस्मत् पूर्वेशाम हमारे, अस्मत् मतलब हमारे, पूर्वेशाम मतलब पूर्वजों के, अभीष्टाः मन चाहे, कामाः मतलब अभिलाषाएं, पूरिताः मतलब पूर्ण की, कि आपके द्वारा मेरे पूर्वजों की मन चाही इच्छाएं पूरी की गई, तो मेरी एक इच्छा भी पूरी कर दीजिए। यथा पृथ्वीम अदरिद्राम पश्यामि तथा करोतु देव, जिससे यह पृथ्वी दरिद्रों से रहित हो जाए ऐसा कीजिए देव, अर्थात हे प्रभु आप ऐसा कीजिए जिससे यह पृथ्वी निर्धनों से रहित हो जाए। एवं वादिनी जीमूत वाहने, जीमूत वाहन के द्वारा इस प्रकार कहने पर त्यक्तस्त्वया एषो अहम यातो अस्मि इति वाक तस्मात् तरोरुद्भूत। अब जब उन एक जीमूत वाहन ने इस प्रकार से कहा तो उस वृक्ष से कैसी वाणी निकली कि मैं तुम्हें छोड़कर यह जा रहा हूँ, ऐसी वाणी उस वृक्ष से आई। क्षणेन च स कल्पतरुः, क्षण भर में ही वह कल्प का वृक्ष दिवं समुत्पत्य भुवि तथा वसूनि अवर्षत यथा न कोऽपि दुर्गत आसीत्।
क्षण भर में ही उस कल्प वृक्ष ने दिवम समुत्पत्य, दिवम कहा जाता है स्वर्गलोक को, स्वर्गलोक में जाकर भूमि पर, भुवि कहा जाता है भूमि को, पृथ्वी को, तथा वसूनी, वसु कहा जाता है धन को, अवर्षत धन की वर्षा करना। तो जब वह क्षण भर में वह कल्पतरु स्वर्ग में समुत्पत्ति मतलब पहुंचकर धरती पर इतनी वर्षा करता है जिससे कोई भी दुर्गत अर्थात पीड़ित या दुखी नहीं रहा। ततस्तस्य जीमूतवाहनस्य सर्वजीन जीवानुकंपया सर्वत्र यशः प्रथितम। इससे जीमूतवाहन का सभी प्राणियों पर दया करने के कारण सभी दिशाओं में यश फैल गया। धन्यवाद। Thanks for watching.